Hello student, welcome to Edubin. करते हैं class twelfth exercise 6.2 के इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शन। ठीक है, इसमें क्या करते हैं, इसमें मान लो हम पहले एफ एक्स लेंगे, एफ एक्स का हम डिफरेंशिएट करेंगे एफ डैश एक्स, और इस एफ डैश एक्स को जीरो पुट कर लेंगे। मान लो कोई फंक्शन है, मान लो एक्स स्क्वायर कोई फंक्शन दे रखा है, तो हम इसको पहले y equal to f x square ले लेंगे। ठीक है, उसके बाद इसका डिफरेंशिएट करेंगे, यानी वाई डैश कितना होगा इसका टू एक्स, फिर जो आएगा उसको इक्वल टू जीरो कर देंगे, इसको इक्वल टू जीरो कर देंगे और एक्स की वैल्यू जीरो आ गई। तो जो वैल्यू आएगी उसको हम फिर नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे, जैसे माइनस इन्फिनिटी टू इन्फिनिटी, तो पॉइंट कितना आया जीरो, जीरो को यहाँ लगा देंगे। तो फिर इन दोनों के बीच में कोई पॉइंट है उसको लेंगे, उसको फिर एफ डैश एक्स में वैल्यू पुट करते हैं। ठीक है, और अगर वो माइनस में आ रहा है तो बोलते हैं डिक्रीजिंग है, और प्लस आता है तो इंक्रीजिंग है। Increasing function f dash x greater than equal to zero होता है, ठीक है, ऐसी condition for all x belong to close interval a to b. Close interval मतलब कि ए और बी इंक्लूड होगा और उसके बीच के भी सारे होंगे। और strictly increasing means f dash x greater than होगा equal to zero, not equal to ना, खाली ग्रेटर देन होगा, इसमें इक्वल टू भी होता है इंक्रीजिंग फंक्शन में, और स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग में greater than zero. For all x belong to open interval a b. Open interval means a और बी एक्सक्लूड होगा, मतलब ए और बी को काउंट मतलब नहीं लेंगे, उसके अंदर के बाकी सब लेंगे ए और बी के बीच के। Decreasing function f dash x more than equal to zero for all x belong to a b, close interval. Strictly decreasing f dash x more than zero for all x belong to a b. Exercise करते हैं 6.2। ये असल में मैंने पहले वीडियो बना चुका था, लेकिन उसमें आवाज़ नहीं थी, इसलिए मेरे को दोबारा बनानी पड़ रही है। तो 6.2 एक्सरसाइज है, इसका क्वेश्चन नंबर 1 है f x equal to three x plus seventeen. तो पहले मैंने क्या कहा था, इसको एफ डैश एक्स निकालते हैं इसका, तो डिफ्रेंशिएट करते हैं इसको एक्स के रिस्पेक्ट में। एफ डैश एक्स क्या आएगा, इसका थ्री एक्स का डिफ्रेंशिएट थ्री होगा, और वो क्या आ रहा है पॉजिटिव आ रहा है, यानी ग्रेटर देन जीरो। इसका मतलब क्या बोलेंगे, function f x is strictly increasing on R, क्योंकि ग्रेटर देन जीरो के लिए क्या था, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग। उसके बाद f x second question, f x equal to e की टू एक्स, तो फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate with respect to x. कोई भी एफ एक्स दिया आपको ना, कुछ भी दिया उसको एफ एक्स ले लो आप, उसका फिर डिफ्रेंशिएट करो, फिर इसको इक्वल टू जीरो करो, फिर पॉइंट निकाल के उसको नंबर लाइन देखते हैं। फिर इसका एफ डैश एक्स निकाला, एफ डैश एक्स निकाला, ई टू एक्स का ई टू एक्स होगा, और इसका चेन रूल से फिर करेंगे टू एक्स का टू आ जाएगा। फिर इसको ग्रेटर देन जीरो है क्यों, क्योंकि प्लस इसका प्लस आएगा, अगर जीरो कुछ भी पुट करोगे, अगर जीरो पुट करते हो यहाँ, अगर ई टू एक्स में आप एक्स की जगह जीरो पुट करते हो तो जीरो हो जाएगा, ये टू रहेगा, यानी ई की जीरो वन होता है, तो आंसर टू, यानी ग्रेटर देन जीरो। और माइनस पुट करते हो, मतलब माइनस वन पुट किया आपने, तो ई की माइनस टू हो जाएगा, यहाँ टू, यानी ई की माइनस टू का मतलब होता है वन अपॉन ई का टू और इंटू टू, यानी ग्रेटर देन जीरो, ये भी पॉजिटिव आएगा, तो इसका मतलब ग्रेटर देन जीरो। तो एफ फंक्शन क्या होगा, is strictly increasing on R. ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर 1 और 2।